हेलो फ्रेंड्स एक्ससाइज 6.1 स्टार्ट करन तो पहला तो आन्नों एक दो बेसिक कंसेप्ट्स दी जड़ी है जानकर होनी चाहिए जैसे विछ फस्ट है साथा रेखी जोड़ा जिसनों सी बोल दें लीनियर पेर लीनियर मीन्स लाइन रेखा सो ओव कौन साथे जड़े सि जा रही है यह अपरसी किसी भी सेक्ष्टन तो इसनों डबाइड करके इस तरह दो एंगल यह तिन एंगल एस तरह डड़ी कर दीए है इसनों थो पार्ट्स तेविच इसी डवाईड करता है तो यह जोड़ा बनागे है तो रेखी जोड़ा की हुँदा है ज़िदों स्पोसे एंगल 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 बी ए ता सिद्धी लाइन सी जड़ी लाइन सदी वह 180 डिगरी था एंगल बनाओ दिया 180 था जिए मैंना दूद ननो प्लस कर लाइन दो में एंगल नो तो मेरे पास किन्न आना चाहिए तो सम्दे एंगल बनादा है 180 डिगरी अना चाहिए यह कंसेप्ट जड़ी आशी है 6.1 बांदे वेचे यूज़ करांगे कि जदों कदे भी करेखा आंदी एक लाइन आ ज़िवर को ता इस अटे पास X बन दाए ता ये लिए ये सामण याले को उने शेखर सन्मुफ को वर्टी कली ओपोजिट एंगल एक ही हुंदेने हमेशा ब्राबर हुंदेने तोकि जैसे एक साइड तो एंगल कटा आई है लाइक देस वन ये में एक साइड तो कटा आ रहे है ता दूसरी साइड भी कट रहे है ठीक है तो ये समण याले को उने एंगल समण ये इस वन एक ही होनगे ब्राबर होनगे ए वोला तो ये वोला स्पोजिए कि ये X है एक ही है Y है तो एंगल X is equal भी होगा एंगल Y होगा सो दो कंसेप्टर से एक्ससाइज 6.1 दे विच यूज करनी है ने सो क्वेशन नंबर वन डिसकस कर दें इस तो बाद आपाँ सारे क्वेशन्स नूँ साम्जान दे लाई वीडियो नू थोरोली ते एंड तक जुरूर देखो 6.1 दा जिला फास्ट क्वेशन है इस दे विच सानू गिवन है इन्दा फिगर 6.13 ये इस वाली फिगर दे विच AB और CD या इंटरसेक्ट एट ओ AB ते CD दो लाइन्स ने AB ये वाली CD ये वाली दो लाइन्स ने इंटरसेक्ट कर दियाने प्रोमेट ओ देवपर सेम फिगर है एंगल A, O, C प्लस एंगल B, O, E ये थे A, O, C ते B, O, E मिलके दुने किन्दा बान देने 70 डिगरी A, O, C, B, O, E एवाला ते A वाला दुने एंगल जड़ेने मिलके 70 डिगरी बनाते ने एंगल B, O, D एंगल B, O, D कौन जड़ा B, O, D है साथे पास वो क्या 40 डिगरी B, O, D B, O, D है साथे पास गिवन है चाड़ी तासी पता की करना है एंगल B, O, E लुए पता करना है ते रिफलेकस कोन छूण एंगल C, O, E रिफलेकस एंगल C, O, E पता करना है एसए पास दो चीजा गिवन है दो आसी पता करना है आसी परना फिर्गर जड़ी है उनूँ समझे लेने है ते इसले going a- गिवजय लेनी है प्लस कौन B O E, दो में एंगल्स नों प्लस करके किनना अंदा सड़े पास, 70 डिगरी, दूसरा एंगल्स नों के बना है, एंगल B O D is equal to 40 डिगरी, फाइंड की करना है, पता की करना है, कोन B O E, ते रिफलेक्स, एंगल्स नों कोन पता करना है, तो जड़ी मैं फिगर है, थोड़ी काट बनाई है, इस बिच एक पार्ट मैं शड़ता है, जो मैं क्वेश्चन देना और कंपेर करा, ता क्वेश्चन दे विच मेरे पास, ए वाड़ी एक लाइन जड़ी है थो, ड्रॉ किती हुई है, पॉइंट O थो, सो पहला मैं समझण दे रहे, सरफ इना दो रिखामानों बनाया है, ता कि एसी पिच्चर दे विच, स्केच दे विच, कनफ्यूज ना हो जी है, साथे पास की है, तो सिद्धी है रिखामाने, एस जगह ते कट दियाने, ता जो सिद्धी रिखा होंदी है, ए वाड़ी, ता सी होने पड़े है के रेखी जोड़ा, दोने कोना दा जोड़ के ना होंदा है, 180 होंदा है, सो उसने साननों कनफ्यूज करन दे लेकी किता है, कि उसने एंगल, पॉइंट ओ तो, एक एंगल हो ड्रॉप करता है, इस तरह एक लाइन ड्रॉप करती है, करन ड्रॉप करती है, रेखा, स्वारी करन, ए वाड़ी ओ तो, इथे तक, ते इस दे ना लगेला साथा, ए एंगल थे, ए वाड़ा एंगल, इना दे शी नाम लिख लागे, तो, हलके में करना सी, सॉलब के में करना है, एंगल ए, ओ, सी, क्योंकि मैंनों करता है, ए, ओ, सी, ए वाड़ा, प्लस एंगल, सी, ओ, इ, प्लस एंगल, इ, ओ, बी, ओ, इ, ओ, इ, वाड़ा एंगल, तो, तीसरा एंगल है का साड़े पास, एंगल, बी, ओ, इ, इ, सो, इ, तिन्ने की बना देने, लीनियर पेर, तो, तिन्ने मिलके की बनना चाहिए, एक सो, असी डिग्री, रीजन की है, यह की इन्ने, लीनियर पेर ने, एक रेखा दे उपर बने जाने, रेखी जोड़ा है, तिन्ने मिलके एक सो सी बनना चाहिए, तो, ए, ओ, सी, प्लस, बी, ओ, जी मैं, ए, सेंगल हूँ, ए, सेंगल दे बिचे प्लस करना, तो, मेरे पास आंसर केना उना चाहिए, एक सेवंटी, इन्ना दे लग लग वैल्यूज नहीं दत्नियों सान्नों, पर इन्ना दुन्दनो पलस करके ल्यता हि, सो मैं C, O, E BE लग लिख लाना है, इन्ना दुन्दनों कठा कर लाना है मिलके ऐंगल करना चाहिए 180, तरहे दुन्दना दी प्लस बला के मैं किना पुट कर दना है 70 so मेरे पास angle c o e plus दुन दुन मिलके की बना है 70 is equal to 180 so मैं 70 दे विच की एड करा कि answer 180 आजे मेरे पास उदर जाके सी subtract कर दना है so angle c o e is equal to 180 minus 70 that means this is 110 110 degree so असी angle c o e जिडा है वो find कर ले आए ये बड़ा this one इसा डिकोड किना आगे है 110 10 degree एसे तरह angle b o d भी सान्नू पता है ये बड़ा इसान्नू किना आगे बना है 40 degree so सान्नू उनने c o e दा reflex बुच्छ आए reflex होंदा है जिडा 180 तो बड़ा होगे c o e तो बार वाड़ा c o e a इसा ये एंगल शोटा है reflex सारा बाहर so reflex angle पता करना वास से असी एंगल नो 360 दे बिच्छो माइनस कर दने है असी पता करना है reflex angle c o e इस दिल इसी की करना है इस दिल इसी 360 दे बिच्छों तो बार वाड़ा एंगल फाइंड करना सी इस सेड वाड़ा 360 दे बिच्छों एंगल c o e जोड़ा चोटा सी फाइंड कीता है वाड़ा इसनों माइनस कर दने सो 360 डिग्री माइनस 110 डिग्री तांसरा के साथे पास 250 डिग्री तो यह रिफ्लेक्स एंगल c o e होएगा मीन्स ए साथा c o e है इस तो बार सारा वो की होएगा 250 होएगा इस साथा यह वाड़ा पार्ट हो गया है reflex एंगल c o e सानों पता लग गया है तूसरा पता करना है यसी एंगल b o e फिर तो असी पिक्चर बल चाल देया पनी बल एंगल b o e सो जी मैं यह सुनते हैं अनल दिखाता है यह वाड़ी मेरे पास लाइन है तो यह यह लाइन है इस भी 180 130 डिग्री ता कौन बनाऊं दी है तो यह तिन पार्ट होगे ने वाड़े फस्ट सेकेंड थर्ड तो यह दिखाता है ना ना बिलाब के किना बाणना चाहिदा है 180 लीनियर पेर लाइनस दी सो दो एंगल अनुपताने तीसरा पता लाज़ी का तिन ना बढ़े प्लस करके किना बाणना चाहिदा है 180 दिखाता है 180 क्योंके लीनियर पे यह रहा है सो C O E मैंनों पता लगे मैं फाइंड कर ले है यह सो मेरे पास है ऐसी 110 डिग्री B O E मैं पता करना है यह मैंनों गेबन है 40 डिग्री 13 मिलके बाढ़ना चाहिए एक सो असी डिग्री सो 110 डास्ते चाड़ी 110 प्लस 40 बनादस अड़ा 150 डिग्री सो जदो मैं इसनों राइट हैंड साइड लेके जमागा तो मेरे पास B O E किया जेगा 180 माइनस 150 is equal to 30 डिग्री अग्जाम दे पॉइंट ऑफ यू तो most important question है तो असी दोनों एंगल्स फाइंड कर लेने B O E ते reflex एंगल C O E तो इस तो पाद असी question number two discuss कर देयां तो दोस्तों जेकर तोसी हैं जे तक मेरे चैनल नो सब्सक्राइब नहीं कीता है प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल तांके तो अनुले टेस्ट वीडियो ते रेगुबर आप तो दे बिच सनकी गिवन है इन्दा फिगर लाइन एकस वाई एड एंड मन इंटरसेक्ट आट ओच तरदे विच दोरे कामा एकस वाई एम एन बिंदू ओदे उपर कट दिया ने कौन पी ओवाई एंगल पी ओवाई ये निशान लाए ये नाइंटर डिगरी बाए एंड ए रेशो बी इत्थे ए लिखे ये इत्थे बी लिखे दो में एंगल्स दी जिली रेशो है अनुपात है वो कि नहीं तू रे इस ऊथ्रीच चल ने जमनों मॉलटी पर गरता है तो है ता दूजा पंददतरह हैसा लोख करना पाईगा जोखे लिखेटे किन पते करों आपनाएग ह프ारी पी-ओ-वाई इप्ञेर एक में रेही गैल र हुअ लाइन रहा है एग्र विज्गेर टांकर अपार शमांप कर सम्झों गिए कि साथ पास की बन दाए थे लेघा एनकर ए लिदी घंoh में इगल सब size of बन कर देहा है में व्य। आखेए कि एंगल पी ओ वाई एप वाई इतर फिया है नाइन्टी डिगरी एए थे दूसरा एंगल एटे बी अटे बी इजरी सनु रेशो दती एए बी ते एडिन इसानु रेशो दती है इसी बता करना है सी नाद धी रेशो साटे पस है टू रेशो थ्री इंद तो इस तो क्रॉस मल्टिपला ज़दों करांगे तो सड्डे पास की आएगा 3 into A is equal to 2 into B यह वाला relation जड़ा से use करांगे ठीक है जी सो सड्डे पास की है यह linear pair बनते है line बनते है सड्डे पास तो तिन्ने एंगलानों में आगे करना बनना चाहिए एक 180 जहां से यह कह सकते हैं कि जेकर सज्डे हाथ सड्डे पास 90 डिग्री देंगल बन रहे है तक 90 भी देंग्री देंगल बनेगा तासी दुन्नों concept यूज कर सकते हैं linear pair बना सकते हैं सिद्धा यह वाड़ी line थे this plus this plus this is 180 so linear pair दी concept यूज कर दें आपको एंगल बी प्लस एंगल ए प्लस एंगल पी ओ वाई तिन्ने मलके की बना देने 100 एट्टी डिग्री क्योंकि इस दर नाउन ने ए ते बी देता है अपने ताँ ए ते बी यूज कर ले रेखी जोड़ा linear pair so po y जी सी value पूट कर लेने है बी प्लस a is plus po y is 90 is equal to 180 90 जी राइट है राइट है जाइज नहीं है so b plus a is equal to 180 minus 90 that means this is equal to 90 so a plus b रू मिलके की अंदा साथे पास 90 साथे पास केड़ी कंडिशन है साथे पास कंडिशन है थ्री टाइम्स ओफ a is equal to 2 टाइम्स ओफ b so इत्त है मेरे पास 3 टाइम्स ओफ a तह नहीं है सो जाता मैं इस नहीं थ्री टाइम्स ओफ a चेंज करा जाँ टू टाइम्स ओफ बीच चेंज करा असे एक तीजगे तो दुझे दी वैल्यू पर सकते हैं सो मैं की करदा है एस equation नो इत्तों चेक करके जादा थ्री नड़ मल्टिप्लाई कर लाना है जा तू नड़ता के a नू बीच फुट कर सका जा b नू इन टर्म्स ओफ a फुट कर सका तो नड़ भी मल्टिप्लाई कर सकते हैं तिन नड़ भी कर सकते हैं मल्टिप्लाई 3 सो मेरे पास बनेगा की 3 into a is 3a plus 3 into b is 3b is equal to 270 reason की है कि मैं 3a दी जगा थे की लिख सकता हैं 2b लिख सकता हैं थे a b b हो जेगा a b b हो जेगा फिर मैंनो b d value find आजेगी मेरे पता लग जेगी सो मैं 3a दी जगा थे 2b लिख लेने थे सो मेरे पास की बन जेगा 2b plus 3b is equal to 270 सो दुन्नों में लगे किने बन गे हैं 5b this is equal to 270 दुन्नों साइड से 5 दर की कर दने हैं divide कर दने हैं सो जो दुसी 5 दर दवाइड करांगे इसनों ता है आएक साथे पास 54 degree साथे पास एड़ा एंगल b है वो किना गया है 54 degree असी पता की करना है एंगल c b पता चल गया है मैं c पता करना है so b is equal किना हो गया है 54 so a ते b मिलके 90 बन देने तो जो मैंनो b 54 पता चल गया है तो a किना होएगा a प्लस b मिलके किना बन देने 90 degree एथो मैं a भी पता कर सकते है a प्लस b किना है मेरे पास 54 is equal to 90 degree so a किना आगे मेरे पास 90 minus 54 that means a is equal to 36 degree पामे को पुछय था नहीं गया पर असी फाइंड कर सकते हैं so c फाइंड करना है so c सड़े पास निचली सगड यह बड़ी लाइं निचे बल देखने आपको this plus this दोने मिलके की बना देने linear pair एक line बना देने so मैं जे b ते c नूं add कर लाँ ता मेरे पास answer की आएगा 180 degree so यह कि यह एक linear pair है so b ते c मिलके बना देने रेखी जोड़ा linear pair so b the value मैंनों पता है so b मैं होने पता कीता है 54 degree plus c मैं पता करना है so मैं की add करा 54 दे बिच की answer 180 आजे है so मैं 180 c दे बिच्चों 154 नो subtract करके चेक कर लेना है so यह कि आगा मेरे पास 50 so c is equal to 126 degree so सानों सी पुच्छा गया आसी तेस अडांसर आगया है b भी पता कर ला है आसी यह भी पता कर ला है so next question number 3 जेडा है थोड़ा है डिफरेंट है उस दे बिच आसी कुछ प्रूब करना है values नहीं find करने है नहीं थोड़ा जैदनों डिफरेंट है वह भी डिसकस कर लाने है आपा so question number 3 दे बिच सानों एक figure given है picture इन figure angle PQR is equal to PRQ angle PQR a बड़ा एंगल is equal to angle PRQ यह बड़ा कौन है दो में कौन कीने ब्राबबर ने तो यह सिद्ध करना है प्रूब करना है कि angle PQS बार बड़ा एंगल PQS बार एंगल इस साइड है is equal to angle PRT यह बार बड़ा भी कीने ब्राबबर ने इक information given है तो दूसरी इसी प्रूब करनी है question number 3 दे विच यह दो में एंगल की बंड के साथे linear pair दो मारूं मिलके किना बंडना चाहिए 180 इसे तरह इद्धर भी 180 यह दो में linear pair बंड देने तो मैं की करदा है angle PQR एंगल PQR प्लस एंगल PQS is equal to 180 डिग्री रीजन की है linear pair रेखी जोड़ा इसे तरह में दूसरी सेड सेम कंडिशन अप्लाई कर लेना है कि PQR की आएगा मेरे पास एंगल PQR की आए मेरे पास 180 माइनस एंगल PQS इस सेड में इस सेड लाएगा सो यह मेरे पास 1st हो गया इसे तरह में दूसरी सेड सेम कंडिशन अप्लाई कर लेना है यह थे सेकंड दे बिच एंगल PQRQ प्लस एंगल PRT इस एकोल टो 180 डिग्री रीजन सेम है साथ लिनियर पेर है रेक ही जोड़ा है सो पी आर क्यों मैंनों पी आर क्यों पता है ब्रबर एस दे ता मैं थो पी आर क्यों फाइंड कर लेना है यह की बनेगा 180 इसनों मैं राइट हैंड साइड लाए जानना है माइनस एंगल PRT सो एक कंडिशन मेरे पास ही आगी है सो जिम्मत्य आनल देखा PQR PQR is equal to PRQ PRQ जो लेप्ट हैंड साइड जेड़ी हो ब्राबर है खबह पासा ब्राबर है सो एक कते दो तो from 1 and 2 एक कते दो तो जेकर खबाबासा ब्राबर है तो सज़ा पासा अभी की होईगा ब्राबर होएगा 180-PQS ब्राबर के सदे होएगा 180 minus PRT क्योंकि PQRT PRQ ब्राबर ने A S दे ब्राबर है A S दे ब्राबर है गहाँ दे गहाँ A S दे ब्राबर ने सारे आप अच्की होगे ब्राबर सो 180C और 180C कट गया है इस से लिए गया कि इसी minus कर से करें है implies minus angle PQS is equal to minus angle PRT minus minus कट गए ते साड़ा प्रूव की हो गया है angle PQS is equal to angle PRT एही यसी सेद करना थी के PQS केस दे ब्राबर है कौन PRT दे सेद किता hence प्रूवड दोस्तो question number 4 साड़े पास next है सानु एक फिगर गिवन है 6.16 ते गिवन की है X plus Y is equal to W plus Z X plus Y जड़ा है वहो W plus Z दे ब्राबर है ते सी प्रूव करना है सिद करना है AOBAOB एक लाइन है सिद्धी लाइन है इसनों से लाइन प्रूव करना है ते जड़े साड़े पास हा चार एंगल दते ने X plus Y is equal to W plus Z गिवन है सानु ए चीज़ दती है ए बाड़ी फिकर साड़े पास है सो गिवन ते प्रूव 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 लिख लेन है सो साड़े पास X plus Y is equal to W plus Z गिवन है दता हो है सानु ते सी सिद्ध करना है के AOB करेखा है AOB क्लाइन है सो कोई चीच लाइन के स्तरा बन दी है सो असी रेखी जोड़ा पड़े आए जदों कदे भी लाइन बन दी है इस तरह से दी लाइन होगे ता साड़े पास दो एंगल्स दाइड़ा सम माँदा है ओ की होँदा है 180 आदा है जाता सी किसे तरीक के X plus Y नू 180 कर दी है ये लाइन से दी बन जागी जाँ आसी W plus Z अनू वानिटी कर दी क्यान तो पाब किया आसी एक्चूल देविच प्रूव की करना है तासी सिद्ध की करांगे तो आसी प्रूव करना है कि X plus Y जाँ W plus Z दून देविच चो कोई एक जना मिलकी इकना बना दा ये लीनिर प्रूव कर दा 180C डिगरी दा सम बना दा जोड़ होंंद 180C डिगरी दा क्योंगे रेखी जोड़ दी कंडेशन नही यह कि जदो दो जोड़ा कोणा दा जोड 180 हो गया ये मतलग वह रेखी जोड़ा लीनियर पेर है थे सिद्धी लाइन बना रही है सो असी लाइन प्रूब करना वास्ते इनना दा जड़ा सम है दोमा दे बिचों X प्लस Y दा जा W प्लस Z दा दुना दे बिचों को इसे एक दा सम जड़ा है वो 181 निटी प्रूब करांगे सो प्रूफ दे विच की लिखना सी देखो साथे कोड की आ है एक को पॉइंट दे उपर सारी एंगल बने होए ने जिम्हें आनला देखा ताहीं मेरे कोड एक पूरा गोल चक्कर बन रहे है सारे एंगला दा चक्कर बना रहे है पूरा एस तरह हो एक पॉइंट दे आ ले दा ताह चक्कर दा कोण किन्ने डिगरीदा होंदा है चक्कर दे विच 360 डिगरीदा कोण होंदा है सो जे मैं सारे एंगल आनू एंगल एक्स एंगल वाई एंगल जेड एंगल डवल्यू चारे कोण आनू जोड लमाता उत्तर मेरे कोड किन्ना होना चाहिए 360 डिगरी आना चाह ते W प्लस Z यह दुमें ब्राबर नहीं, X प्लस Y दी जगा ते मैं W प्लस Z लिख सकते हैं, इसे तरह W प्लस Z दी जगा ते मैं X प्लस Y लिख सकते हैं, ता से कोई एक जी जी जूज कर लेने हैं, तो मैं W प्लस Z दी जगा ते X प्लस Y लिख सकते हैं, जो सकते हैं गिवन हैं, तो X प्लस Y इत्थे की आजेगा X प्लस Y is equal to 360 degree, रीजन की यह, के यह सानू इत्थे गिवन है, X प्लस Y is equal to W प्लस Z एक यह सानू गिवन हैं, दत्ता यह सानू, ठीक है जी, तो हण X किन्नी बार आगें मेरे पास इत्थे, दो बार आगें, इसे तरह Y भी किन्नी बार आगें मेरे पास, दो बार, दो बार X है, ते दो बार Y है, एक इस दे एक को लागा 360 दे, तो टू कॉमन ले लाने हैं अपा, दुन ना दे बिच्चों, यह रहा गया X प्लस Y equals 360 degree, डिवाइडिंग बोथ साइड बाए 2, दोनों साइड असे 2 दे नाड डिवाइड करते ने हैं, जो मैं इसनों डिवाइड करते हैं, टू दे नाड सो, टू के एंसल आउट हो जेगा, इसी तरहां 2 दे डिवाइड करते हैं यहाँ सी, सो नेक्स्ट टेप की करांगे, दोनों साइड दो नाड पा आग देन ते, ताहां x प्लस y मेरे पास किया जेगा, x प्लस y is equal to 180 degree ते, so 180 degree, so x प्लस y मिलके की बनाते हैं ना, 180 degree तो एंड दे लाइन की लिखनी यहाँ सी, x प्लस y is equal to 180 degree, क्योंके x अते y, x and y एक रेखी जोड़ा बनाओ दे हां, इक रेखी, जोड़ा, बनाओ दे, अन, ताहां इस तो की सिद्ध होंता है, that implies a, o, b, एक सिद्धी रेखा है, एक रेखा है, एक रेखा है, यह लाइन लिखनी है हो सी, इंग्लिश दे भी ची की लिखना है, x and y forms a linear pair, linear pair बनाओ देने, so, that implies a, o, b, is a line, hence proved, next, साधे पास question number 5 है, figure 6.17, एए figure साधे पास question number 5 ही दी, दूमें साइड, po क्या हो, is a line, po क्या हो, एक सिद्धी लाइन है, po क्या हो, एक सिद्धी रेखा है, रे, o, r is perpendicular, जड़ी, ये साधे पास केरण है, o, r, केरण, o, r जड़ी है, ओहो, o, po क्या हो, उपर किया lump है, perpendicular है, लंब देता है, इसे तरह, o, s, o, s, इक होर साधे पास केरण है, रे है, इना दो मादे विचकार है, तेसी प्रूब की करना है, प्रूब देट एंगल, r, o, s, ए बड़ा कौन, r, o, s, बरबर है, half, अद्धा, कीना दा, q, o, s, q, o, s, t, p, o, s, इना दो नदा माइनस करा है, difference ले आए, अंतर ले आए, इसी, so, जो साधे पास एक सिद्धी लाइन गेवन है, एक परपेंडिक उदर गेवन है, असी यह दो ए चीजां यूज़ करनी है, so, एक साधे पास सिद्धी लाइन है, means रेखी जोड़ा है, दूसरा साध और, p, k, वोदी उपपर लंब है, जो तो लंब बनादा है, तक इन डिगरी ता कौन बनादा है, 90 डिगरी, एदर भी नबे है, एदर भी नबे है, यह सिद्धी लाइन है, तक ही बने है, एक रेखी जोड़ा बने अथा, देखोड़, so, असी यह प्रूब करना है, so, जो असी ओही इनफर्मेशन तो, इत्थे कुछ न कुछ कंसेप्ट क्रियेट करना है, कोई एक दूजर ना लेंक क्रियेट करना है, so, अपसे स्टार्ट कर दें, प्रूफ देविच, so, साथे पास तेन कौमने, एंगल आर ओएस, पहला, दूसरा क्याउ ओएस, क्याउ ओएस, तीसरा साथे पास है, पी ओएस, पी ओएस, so, साथे इना आपस दे विच कुछ कनेक्शन देखना है, सबंद देखना है, so, जे मैं एंगल क्याउ ओएस दी गाल करां, क्याउ ओएस, इन्हों जैसी त्या नड देखिए, दो हिस्चाँ तो बढ़े आ होया है, क्याउ ओएस, एक्थों लेके, इथे तक है, so, एद विच एंगल क्याउ ओएस नों तोड़के लिखना है, एंगल क्याउ ओएस, ये दो जाने तो मिलके बने है, आर ओएस तो एंगल आर ओएस तो प्लस एंगल आर ओएस तो, करू ता चेक, दोने रहे ना, ए वड़ा एंगल साड़ा क्याउ ओएस, इना दो हिस्चाँ तो मिलके बन है एक इना के एक बड़ा सो ए मैंनों पता है आरो क्यों आरो क्यों किन्य दाए 90 नभी डिग्री दाए सो इधा मैं मुलब पर लगना है सो कौन क्यों ओ एस बराबर है 90 नभी डिग्री प्लस कौन आरो आटसरी पर दूसरी पर दूसरा के लिए पर प्वन गणिदे अटा नार दीखना हुआ ना देखना है और पी, ओ, एस, और इता शोटा जाई है, इता किसे दो तो मिलके बनेया नहीं है, पर की तो मैं नब्बे डिगरी अगली concept पा सकता है, इधर भी किनना है, नब्बे है, सो एक तरीक के नड़ की हो रहे है थे, कि ये जड़ा एंगल है, एंगल पी, ओ, एस, मैं की कर दा है, त तक जानना है, इधर तक, पूरे एंगल हो गया, तो एथों एनना portion जड़ा ए, इन्हों हटा दनना है, तो मेरे पास की बज़ेगा, ए बज़ेगा, बड़े एंगल दे विच्छों, मैं ए थोड़ा जा हिस्सा जड़ा हटा दनना है, एक मेरे पास 90 आजएगा, एक मेरे पा समुड़े आनना है, तो क्यों हो कि मैंनू ए एंगल जड़ा है, बड़ा एंगल जड़ा है, यह मैंनू पता है किनने दाए, 90 दाए, तो दूसरा मैंनू एथे रिलेशन ची चाहिए दाए, आर, ओ, एस, तो दुनने बैल्यूस आज़ेगे, जिमें एथे एंजाने, सेम सेम एक 90 आज़ेगी, एक ROS आज़ेगी, सो अपकी कर देया, सेखना पाट देवेचा, एंगल POS लिखना सी, एंगल POS is equal to, एंगल POR, एंगल POR minus, वापस मोड़ रहे हैं, आसी कटा आ रहे हैं, एंगल ROS, जिये इस तरह पता नहीं चालता है, फिर असी दूसरे लोट भी कर साकते हैं, कि जिड़ा वड़ा एंगल है, POR, एंगल POR, यह दो तो मिलके बने हैं, एक POS तो हैं, एक ROS तो, इसमें एददा मी लिख साकते हैं, आसी, वड़ा एंगल POR, पी O, आर, किना दो तो मिलके बन तो रिलेशन सेम ही बढ़ना है प्लस रो एस तो जो तुसी यह इस तरह भी लेख लोगे ताह भी गलत नहीं है बिल्कुल सही है सो इत्तो असी बढ़ना ही है इस चीज नो असी रोज सनो इधर ले चाके पी ओ आर दे बिच आर ओ आसकी कर लाएं आसी मैंनुस कर लाएं नेक्स स्टेप अधे बिच सो POS की आगे मेरे कुल एंगल POS is equal to POR के नहीं आदा है तब POR मेरे पास है 90 डिग्री माइनस एंगल ROS सो इसादी फास्ट कंडिशन बने इसी पहले इसादी बने हैं दूसरी सो मैंनो QOS भी पता लग गया मैंनो POS भी पता लग गया सो QOS थे POS नहीं दूसरी की करना थी असी सब्ट्रेक्ट करना है की करना है सब्ट्रेक्ट करना है माइनस करना है सो मैं QOS दे बिचो POS नहीं की कर दना है माइनस कर दना है कटा दना है सो खब्बे बसे देपेचो, खब्बा बसा, this implies 1 minus 2 करलने यासी, एक देपेचो दूसरे नूपकटा आलने या, सो मुरे किया हुगा, QoS, देपेचे आएगा, minus POS, देखो, QoS, minus POS, सदा लगपागा अंसर बन गया है, is equal to, मुरे यान है, 90 degree, plus angle, ROS minus, ये वड़ा, ब्रेक्ट पाके minus गरांगे यासी, क्योंके दो नंबर ने है, 90 degree, minus angle, ROS, S, so next step देवेच, असी ब्रेक्ट जिड़ी, open कर लेने है, so, एक ही आगास आटे पास, angle, QoS minus angle, POS is equal to, 90 degree, plus angle, ROS minus, जदो ब्रेक्ट ओपन गरांगे, 90 देगे किया जएगा, minus 90 देगे, minus minus कियो जएगा, plus, जदो ब्रेक्ट देगे बाहर, negative sign है, ता अंदरवाड़े सारी sign सी की कर देने, change कर देने, सो, 90 देगे, pluses ही, यह negative हो गया, minus हो गया, यह देगे, minus सत्य देगे किया, जदो ने, plus, angle, ROS, so, 90 minus 90, यह ता 0 हो गया, angle, ROS, plus, ROS, एक ना हो गया, दो बारा गया, is equal to, 2 गोणा, angle, ROS, एधर की है, मेरे पास, left hand side कबे पासे, angle, Q, OS, minus, angle, P, O, S, दोनों साइड असी, दो देना लखी कर देने, पाक कर देने, dividing both side by 2, इस side भी 2 ना डवाइड कर दांगे असी, next step अदे बीच, 2 cancel out हो जेगा, साइड पास, answer की है, इदर लिख देने हैं, ROS, angle, ROS is equal to, एक अदे बार रहे गया, test side की है, साइड पास, 2, वो सी मुरी लिख देने है, 1 over, 2, बाक्की सारा कुछ ब्रेक्ट दे बीच लिख देने है, angle, Q, OS, minus, angle, P, O, S, साइड रिजल्ट आ गया है, hence, proved, जां सिद्ध कीता, दोस्तों, एक्सरसाइज, अग्साम दे, point of view तो काफी important है, एक नएक question है, exercise दा, चार नमबर दा, final exam दे विच, pre-board exam दे विच जरूर मेल जनन दा है, एक question साथे पास रहे गया है, question number six, जेकर वीडियो अच्छी लगे दोस्तों, तो वीडियो नो प्लीज बाकी साथिया देना, शेयर जलूर कर देओ, like जलूर कर देओ, जेकर तो अड़ी कोई भी query है, तो please comment section दे बिच जाके comment जलूर करेया करो, तो जेकर तुसी है, जेकर मेरे चैनल नो सब्सक्राइब नहीं कीता है, please subscribe my channel, तांके तो अनुल्डे टेस्ट वीडियो दे, regular updates जो ने, वो मिल दे रहे हैं, so question number six, discuss कर लेने अब, so दोस्तो question number six दे बिच साननों कोई figure नहीं दती गई है, दता गिया के x y z is equal to 64 degree, x y z एक एंगला सब्सक्राइब पास 64 degree दा, so x y z में बना ले आए 64 degree दा, एक फिकर त्यार करना गिया है, rough sketch, x y नो बिन्दू P तक बदा आया गिया, x y is produced to point P, यह लिए x y इस दी रे है, एंगल दी इसमें सिद्धा बदा आया, एक लाइन त्यार कर लिए, किथे तक P तक, यह एद्दा आक स्टेंड कर लिए अपाने, so अग्य की गेंदर सन्नूव हो, कि जेकर केरण y q, कौन z y p नो समध पाजित कर दी है, जड़ी साड़ी पास रे y q है, y तों q वालिक ray ड्रॉ करनी है, जड़ी एंगल z y p दा bisector है, उसनों अद कर दिया, bisect कर दिया, अद, सो ए वाला एंगल जिडा होएगा, इस दे की होएगा, ब्रब्र होएगा, सो जदो भी कदे bisect होंदा है, एंगल, तो उस दे दो ब्रब्र ही से हो जाना है, सो ए वाला पाट ते ए वाला पाट की है, इक्वल है, तिस हम पुछया की गया है, सो जदो bisect होएगा, फिर की होएगा, वो आपा लिख लेने थे, सम्द पाट जगे bisect कर दिये था, एंगल zyq, ए वाला एंगल, तो मतलब की होएगा जाटे पास, एंगल zyq is equal to qyp, qyp, यह दो भी एंगल की होंगे, ब्रब्र होंगे, ब्रब्र होंगे, क्यों, क्योंकि है bisector है, वो दा सम्द पाट जगे है, सो इस अनू गेवन है, वाली चीज, find की करना सी, एंगल xyq, एंगल xyq, तो साथे पास देखो, यह जड़ी यसी line, extend कीती है, सिरे तक, एक यह साथे पास एक सिद्धी line है, इस तरह, सिद्धी line जड़ी होंगे, साथे पास किनने degree दे एंगल बना दी है, 180 degree, सो कैन तो पाप की है, कि जदो मैं इत्थों लेके, इत्तिनों एंगल ट्रेस करूँगा, ता मेरे पास 180 degree दे एंगल बनेगा, लिनियर पेर बनेगा, सो एंगल xyz, इसी solve कर दें, एंगल xyz, प्लस एंगल हो गया, दूसरा zyq, एंगल zyq, प्लस तीसरा एंगल qyp, एंगल qyp, तिन्नों मिलके किनना बना देन, 180 degree, reason की है, कि xyp की एक line है, is a line, xyp की एक रेखाई, सिद्धी line है, ता जो दो रेखा बन दी है, ता 180 degree दा कौन बन दाए, so xyz एंगल पता है किनना है, चाहट है, so इत्ति मैं इस दी value बर देना, 64 degree, प्लस xy क्यों find करना मैं, so पहला मैं key find कर दे, दुन्नों चिक find कर लेना है, क्योंको दुन्नों बराबर ने, so यह मेरे पास एक कंडिशन है, zyq, ते qyp की ने बराबर ने, so qyp पता करना है, मैं zyq दी जगा ते key put कर लेना है, qyp, so qyp, plus angle qyp is equal to 180 degree, मैं zyq दी जगा ते, यह बड़ा qyp लेक लेते, so 64 मैं सजे पास से जाके right hand side जाके subtract कर दना है, qyp, plus qyp, यह दो बर हो गया, is equal to 180 minus, 64 मैं उसी right hand side लेना है, की होएगा सजे पास हो, subtract होएगा, so 180 degree दे बिच्चों वसी, 24 degree जो दो माइनस करांगे, तो सजे पास की आएगा, 2 into 2 बड़ा, कौन qyp is equal to, 180 चोहोंटे सजे पास आजानदा है, 116 degree, 116 degree, so दोन्हों साइड असी दोनल डवाइड करना है, ताके असी अंगल qyp find कर सगी, next step दे बिच्च लेकर दिएगा, dividing both side by 2, so angle qyp is equal to, 16 दाध साढ़ पास करना है, 58 degree, so असी angle qyp जड़ा है, find कर ले आए, पर असी find की करना है, actual दे बिच्च, असी find करना है, reflex angle qyp, so reflex angle qyp की इस तरहां फैंड दे आगे सी, so next step ले लेने आपा, so reflex angle find करना सी, reflex angle qyp, उन्हें इस लिख दे लिए, that is equal to, reflex angle की इस तरहां फैंड कर दे आए, so जिकर तो अड़े पास, एक angle इस तरहां गेवन है, कि ये 58 degree है, तर reflex angle इस तरहां बार बड़ा पास आँद है सारा, ता सीखी कर दे आए, सारे नो total angle की इना सड़ा है, circle है, 360, उस दे विच्चों सी ये बड़ा इजड़ा angle है, क्यों yp जड़ा है, उसनो minus कर देने है, so सड़े पास answer की आएगा, 360, minus 58 degree, so answer की आए सड़े पास, 302 degree, 1002 degree, सड़े एक पार रहेगा, यो रहेगा, सड़े एंगल, x, y, q, सड़े पार सड़ा फाइंड करना तो रहेगा, एंगल x, y, q, ये फाइंड करना सी, सड़े पास शुरू दे बच्च कंडिशन सी, कि एंगल, z, y, q, is equal to, एंगल, q, y, p, दो में एंगल की ने, बराबर ने, so q, y, p, था मैं बता कर लिया है, 58 है, ये था मतलब z, y, q भी की होईगा, 58 होईगा, तब सानों पुछा की गए, एंगल x, y, q, एंगल x, y, q, ये दो एंगला दो मिलके बढ़े है, एंगल x, y, z, प्लस एंगल z, y, q, तब एंगल z, y, q, भी पता लग गया है, x, y, z मैंनों दता हो है, 64 डिगरी, ये मैंनों पता लग गया है, कि 58 है, तब मैं दून दनों की कर लाँगा, प्लस कर लेने है, ये दो एंगल x, y, q, ये दो तो मिलके बढ़े है न, तो, एंगल x, y, q, ये दो एंगल ना तो मिलके बढ़े है, अगल x, y, z तो, प्लस एंगल z, y, q तो, तो, x, y, z साननों शुरूची देता सी उने, 64 डिग्री, तो, z, y, q वसी फाइंड कर ले आए, 58 डिग्री, तो, दून ना प्लस करके की आएगा साड़े पास, एंगल x, y, q is equal to 122 डिग्री, तो, इस अड़ा की है, अंसर है, तो, दोस्तों, अमीद है, तो, अन्नों exercise 6.1 जिड़ी है, समझाई होएगी, ज़िकर वीडियो अच्छी लगे तो, प्लीज वीडियो नो, लाइक ते बाकी साथ यांदेना और शेयर ज़रूर कर देओ, और भी वीडियो से लगे मेरे चैनल नो, सब्सक्राइब करो, किसे भी तरा दिदा डिक्वेरी है, प्लीज कॉमेंट सेक्शन देविच जाके कॉमेंट दूट कर देगरो, चैनल ते ओन लगे, प्रनावाद,